दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपना आय जात निवास बनवाए हैं और अपने आय जात निवास का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आज की इस video में आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा कि जिससे आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही अपने आय जात निवास का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका आय जात निवास कितने दिनों में आ जाएगा। चलिए आज की इस video में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि किस तरह से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अपने आय जात निवास का स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर देना होगा और वहां पे आपको टाइप करना होगा ई डिस्ट्रिक्ट। ई डिस्ट्रिक्ट टाइप करके आपको सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर ही आ रहा है e district government of Uttar Pradesh, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह से अगर आप किसी और स्टेट से हैं तो आप ई डिस्ट्रिक्ट, आप जैसे मध्य प्रदेश से हैं तो एमपी लिख दीजिए, अगर यूपी से हैं तो यूपी लिख दीजिए। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं e district UP dot G O V dot in, मतलब मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ पे आ चुका है। जिस भी स्टेट है उसका नाम लिख करके और ई डिस्ट्रिक्ट लिख दीजिएगा या ई डिस्ट्रिक्ट लिख के उसके बाद नाम लिख दीजिएगा तो आ जाएगा। मैं उत्तर प्रदेश की वेबसाइट को ओपन कर दिया हूँ ई डिस्ट्रिक्ट का, और उसके बाद यहाँ पे आप अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा है कि आवेदन की स्थिति और प्रमाण पत्र का सत्यापन। तो फ्रेंड, हमें सत्यापन नहीं करना है, हमें आवेदन की स्थिति को चेक करना है। इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे बोल रहा है कि एप्लीकेशन नंबर डालिए। तो फ्रेंड, जब भी आप अपना आय जात निवास का ऑनलाइन आवेदन करवाते हैं तो वहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर भी देते हैं, तो उस मोबाइल नंबर पे जब आवेदन हो जाता है तो एक मैसेज आ जाता है, उसमें एप्लीकेशन नंबर लिखा होता है, तो उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च पे आपको क्लिक कर देना होगा। सर्च पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है आवेदन स्वीकृत एवं प्रमाण पत्र तैयार हो चुका है, और यहाँ पे लिखा है अहस्तांतरित। यहाँ पे देख सकते हैं सेवा का नाम, जाति प्रमाण पत्र, आवेदन संख्या यहाँ पे आ चुका, आवेदक का नाम और पिता का नाम यहाँ पे, और यहाँ पे लिखा है कि विवरण हेतु क्लिक कर, मतलब अगर आप पूरा विवरण देखना चाहते हैं तो इस पे क्लिक कर दीजिए। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल यहाँ पे आ चुका, और देख सकते हैं कहाँ से कहाँ फॉरवर्ड हुआ है। और यहाँ मेरे पास सीएससी आईडी है और यहाँ पे ए डिस्ट्रिक्ट का भी मेरे पास आईडी है, तो देख सकते हैं Hariram Choudhary, तो यहाँ से हमारे पास से गया है, देख सकते हैं कृष्ण गोपाल त्रिपाठी। फिर कृष्ण गोपाल त्रिपाठी भेजे हैं मदन गोपाल भारती के पास आठ तारीख को। देख सकते हैं हम, मैंने यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन किया था तीन तारीख को, और तीन तारीख को ये साहब भेजे हैं आठ तारीख को इनके पास। और यह जो मदन गोपाल भारती हैं देख सकते हैं नौ तारीख को भेज दिए हैं इनके पास, और नौ तारीख को ही यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास आ चुका है। और मेरे पास जब यहाँ पे आ चुका है नौ तारीख को, तो मैं इसे निकाल करके और जिस भी लड़के का उसे मैं दे सकता हूँ। फ्रेंड, कुछ लोगों का इस तरह से शो होता है कि आवेदन की जांच हो चुकी है एवं संबंधित अधिकारी की स्वीकृति और स्वीकृति हेतु प्रतीक्षा। तो फ्रेंड, अगर इस तरह से शो होता है तो आप ये समझ लीजिए कि जो भी अधिकारी लोग हैं उनका काम हो चुका है। अब वो लोग सीएससी संचालक या जहां से भी आप अपना जाति प्रमाण पत्र या निवास या आय बनवाए हैं उसके पास, अगर जिस भी सीएससी संचालक के पास से आपने करवाया है उसके पास वो लोग भेज देंगे, उसके बाद वो निकाल के दे देगा, मतलब लास्ट स्टेज में आप समझिए कि पहुंच चुका है। अगर फ्रेंड आप चेक करते हैं और इस तरह से लिख के आता है कि आवेदन पत्र और यहाँ पे नाम आ चुका है वो अग्रेषित कर दिया गया है और विवरण हेतु पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं मैं इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं और जो आपका सीएससी संचालक है वो जहां से भी आपने ऑनलाइन आवेदन करवाया है तो उसके पास से अभी देख सकते हैं केवल तहसीलदार के पास ही गया है। अब तहसीलदार जी भेजेंगे दूसरे के पास, दूसरा भेजेगा तीसरे के पास, इस तरह से करके बनता है। सीरियल नंबर यहाँ पे वन और टू, मतलब यहाँ पे चार स्टेज में रहता है। चार स्टेज अगर कंप्लीट हो चुका है तो आप ये समझ लीजिए कि मतलब आपका जो आय जाति निवास है वो बन चुका। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं अभी सेकेंड स्टेज में है, उसके बाद थर्ड में जाएगा, उसके बाद फोर्थ में जाएगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप अपने आय जाति निवास का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope की video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलता है अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।